हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप सब। आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Vijay Kalia CITS में। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे जिन छात्रों को CITS 2nd Round Counselling में कॉलेज मिल गया है अब उनको क्या करना है उसको लेकर हम बात करेंगे। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए किस कॉलेज जाना है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए होंगे, इन सभी को लेकर हम बात करेंगे। दूसरा, जिन छात्रों को कॉलेज नहीं मिला है अब उन्हें क्या करना पड़ेगा, कितने उनके चांसेज है कॉलेज मिलने के, उसको लेकर भी हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। अब देखिए दोस्तों, जिन स्टूडेंट ने अभी तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया वो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर ले। ज्वाइन करने के लिए आपको सिंपली टेलीग्राम ऐप पर जाकर सर्च कर लेना एट द रेट वेटराइट। जैसे आप सर्च करोगे Vijay Kalia CITS के नाम से टेलीग्राम चैनल आ जाएगा, उसको ज्वाइन कर लेना है। दूसरा, इलेक्ट्रीशियन ट्रेड वाले स्टूडेंट के लिए टेलीग्राम चैनल है, उन्हें टेलीग्राम ऐप पर जाकर सर्च कर लेना है at the rate CITS electrician. जैसे ही सर्च करेंगे CITS इलेक्ट्रीशियन 2023-24 के नाम से टेलीग्राम चैनल आ जाएगा, उसको ज्वाइन कर लेना है। बाकी जितने भी स्टूडेंट इस चैनल पे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। उनको जानकारी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कर दे। अगर आपका फिर भी कोई डाउट रह जाता है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। और हाँ दोस्तों, जिन स्टूडेंट ने अभी तक WhatsApp Channel को ज्वाइन नहीं किया है, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाकर आप ज्वाइन कर सकते हो। देखिए सबसे पहले हम बात करेंगे जिन छात्रों को कॉलेज मिल गया है अब उनको क्या करना है। देखिए दोस्तों, जिन भी छात्रों को कॉलेज मिला है उनको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराना पड़ेगा। अगर आपको वो कॉलेज पसंद है, वहाँ पर आपको अपनी सीट फिक्स करनी है तो आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराना पड़ेगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए अगर मैं बात करूँ किस कॉलेज आपको जाना है, भाई डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आप nsti जा सकते हो, किसी भी nsti जो भी आपके नियरेस्ट nsti हो। मान के चलो किसी को चेन्नई मिला है, उसके पास में कानपुर nsti है तो वो कानपुर करा ले, या फिर गर्ल्स का nsti है, या जैसे nsti Panipat women's का है तो वहाँ पे भी जाकर आप अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा सकते हो। या किसी को itot मिला है या प्राइवेट itot मिला है, वो उसको भी nsti में ही जाकर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराना है, जो भी आपके नियर बाई हो। अब बात कर लेते हैं cits जब आपका डीवी होगा यानी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए होंगे उसको लेकर हम बात कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, ये है nsti Kanpur की तरफ से नोटिस लगा हुआ था ये फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में, और लगभग हर कॉलेज में आपको ये जो डॉक्यूमेंट है ये चाहिए ही चाहिए। जैसे काउंसलिंग फॉर्म तो कॉलेज से मिल जाता है। दूसरा है सीट अलॉटमेंट लेटर, वो आपने डाउनलोड कर लिया होगा। तीसरा है काउंसलिंग फीस रिसिप्ट, ये भी आपने डाउनलोड कर ली होगी जो फीस पे की थी आपने काउंसलिंग की। आधार कार्ड, हाई स्कूल की मार्कशीट और सर्टिफिकेट, इंटरमीडिएट का मतलब होता है ट्वेल्थ, ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट, और जो आपकी टेक्निकल क्वालिफिकेशन है ITI, डिप्लोमा, बीटेक, उसकी मार्कशीट जो उसके सर्टिफिकेट है वो, और ये इंपॉर्टेंट है आठ नंबर पॉइंट, केंद्र सरकार में पदों के लिए मान्य जाति प्रमाण पत्र। अगर आप एस सी, एस टी या ओ बी सी कैटेगरी से हो और आपने जब फॉर्म फिलअप किया था उसमें आपने इनमें से किसी से भी अप्लाई किया है तो उसका आपको सर्टिफिकेट चाहिए होगा, और वो भी सेंट्रल गवर्नमेंट वाला, राज्य वाला नहीं चलेगा, केंद्र सरकार वाला आपके पास होना चाहिए। मान के चलो अगर किसी स्टूडेंट के पास केंद्र सरकार का अभी नहीं है तो वो राज्य का लेके जाए, उसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाएगा, लेकिन जब फाइनल एडमिशन होगा उस टाइम पर आपको सेंट्रल गवर्नमेंट वाला ही दिखाना पड़ेगा। और कुछ कॉलेज में ऐसा भी देखा गया है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम ही जो सेंट्रल गवर्नमेंट यानी केंद्र सरकार वाला है वही मांग रहे हैं, राज्य वाले को मान नहीं रहे, इस बात का ध्यान रखना। और मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि भाई ये डॉक्यूमेंट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और नोवा है आपका E W S P S certificate. देखिए अगर आपने इन कैटेगरी में अप्लाई किया था तो इसका भी सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, ठीक है। ये कुछ आपके डॉक्यूमेंट लगने वाले हैं। अब बात कर लेते हैं जिन छात्रों को कॉलेज नहीं मिला अब उन्हें क्या करना है। देखिए दोस्तों अब उन्हें दो मौके और मिलेंगे। एक तो आपका थर्ड राउंड होगा, ठीक है, उसके बाद आपका होगा स्पोर्ट राउंड। और स्पोर्ट राउंड बेहद इंपॉर्टेंट है उन स्टूडेंट के लिए जिनके मार्क्स ज़्यादा है लेकिन उनको कोई भी कॉलेज अभी तक नहीं मिल पाया, क्योंकि जो आपका स्पोर्ट राउंड होगा इसमें कैटेगरी का कोई चक्कर नहीं होता। माने चलो एससी में दो सीट बची है, एसटी में एक सीट बची है, ईडब्ल्यूएस में दो सीट बची है और ओबीसी में एक सीट बची है, लेकिन जनरल में कोई सीट नहीं है, तो सभी को एक जगह जोड़ दिया जाएगा और उस सभी सीटों को जनरल में काउंट किया जाएगा, ठीक है। तो आपको स्पोर्ट राउंड में बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा, तो ध्यान रखना अभी भी चांस है, ऐसा नहीं कि बिल्कुल चांस खत्म हो गई, सीट नहीं है। प्रॉपर मैं स्पोर्ट राउंड के ऊपर एक वीडियो भी लेकर आऊँगा जिससे आपको पता लगेगा कि कैसे आपको कॉलेज मिल जाएगा अब भी, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपका फिर भी कोई डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो।